integration पर आधारित है, Integration By Partial Fraction. अगर आपको Integration By Partial Fraction में कंफ्यूजन है, किसी तरह का डाउट है, तो इस वीडियो को अंत तक देख देखिए। और मैं ये क्वेश्चन लिया हूँ IGNOU B A ECONOMICS Honours जो सी बी सी एस पर आधारित है सिलेबस जिसका, उसका assignment year two thousand twenty twenty one question number seven under section C, और इसका कोर्स कोड है B E C C one zero two, जिसको हम टाइटल आप कर सकते इसका है mathematical method in econom mathematical method in economics one है। ठीक है, तो आप तक डबल एस करें वीडियो में बढ़ने से पहले, यानी डबल एस मतलब one S for subscribe and another S for share my video as much as you can. Now हम वीडियो में बैक जाते हैं। तो इसका फाइंड the integral करना है, तो सबसे पहले ये क्वेश्चन दिया गया है, ये जब भी बनेगा तो Integration By Partial Fraction से बनेगा। तो सबसे पहले इसको अरेंज करो, x square minus one d x, और ये वाला उधर शिफ्ट कर देंगे तो प्लस टू डी वाई हो जाएगा। ठीक है, दूसरा काम है ये प्रोडक्ट में उधर चला जाएगा तो डिवीजन होगा, तो d x equal to two d y, और ये इधर इधर मल्टीप्लाई में इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, डिवीजन हो जाएगा, वाई स्क्वायर माइनस वन। ठीक है, एक लाइन और हम बढ़ते हैं, d x equal to two d y, और इसको a square minus b square में हम लिख सकते हैं ना भाई, कोई दिक्कत नहीं। A square minus b square equal to a minus b a plus b होता है, जो फॉर्मूला होता है जनरल फॉर्मूला, इसको हम लिख सकते हैं y minus one y plus one. ठीक है, तो ये हो गया। अब क्या करेंगे, इंटीग्रेशन ऑफ बोथ साइड। ठीक है, integration of both side both side we have. अब इंटीग्रेशन लेते हैं दोनों तरफ, तो यहां पर हम लिखेंगे इंटीग्रेशन dx, ठीक है, dx equal to, ये कॉमन है टू तो कांस्टेंट, इसको बाहर रखते हैं, Integration one one y minus one y plus one d y, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर हमें कुछ काम करना पड़ेगा जो उसको इक्वेशन हम वन मान के चलेंगे, ठीक है। इक्वेशन नंबर ये क्या है भाई, वन है, ठीक है। अब इसका कुछ काम हम करेंगे, इतना बराबर हम कुछ मान लेते हैं, suppose that let one by one y minus one y plus one, ठीक है। जब इस फॉर्मेट में ले रहेगा तो a हम लिखेंगे, a ये फॉर्मूला है, आप integration में पढ़ना, y minus one ये पार्शियल फ्रैक्शन का है, b y minus plus one ये है, ठीक है। अब यहाँ क्या करना है कि इसको सिमिलर एल सी एम लेंगे, वहां पर पहले इसको हम लिख देते हैं y minus one, a और b का यहाँ से वैल्यू हम निकालेंगे, ठीक है। अब ये दोनों का एल सी एम लेंगे तो क्या होगा, दोनों आपस में मल्टीप्लाई होगा, y minus one y plus one, यहाँ a या माइनस है इसमें होगा y plus one plus b, ठीक है, y minus one. अब ये दोनों देखो नीचे है, ये क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन कर दोगे तो ये आप कर दो क्रॉस मल्टीप्लाइकेशन, तो ये यहाँ जाएगा ऊपर नीचे कट जाएगा, तो ये नीचे वाला फॉर्म नीचे से कैंसिल कर सकते हैं। बात एक ही है, इधर डिवीजन में है, ठीक है, <clears throat> आप ये इधर जाएगा, ये डिनोमिनेटर में, तो इधर जाएगा तो न्यूमरेटर में चला जाएगा। तो बचा क्या फाइनली भाई हमारे पास, ये बचा a times y plus one plus b times y minus one और ये इक्वल टू वन। अब हम a और b का वैल्यू निकालेंगे, लेकिन कैसे, इसका सिंपल सा तरीका है, y का वैल्यू हम पुट करेंगे। अगर हम यहाँ एलिमिनेट कर देते हैं, y equal to one मान लेंगे, तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, b sorry a one plus one ये वाला हम देंगे, plus b one minus one equal to one. अब यहाँ देखो टू ए हो जाएगा भाई, ये दोनों जुटेगा तो टू होगा, टू से गुना कर देंगे एक को तो टू ए होगा। अब ये क्या हो जाएगा भाई, b into zero होगा इक्वल टू वन, तो यानी फाइनल फिगर हमारा two a equal to one आएगा, तो a equal to one by two. इसी तरह हम यहाँ भी अगर हम y का वैल्यू माइनस वन कर देंगे तो क्या क्या फिगर होगा, a minus one कर रहे हैं, जहां y है वहां माइनस वन हो जाएगा, तो minus one Minus one plus one plus b minus one minus one equal to two. अब यहाँ देखो a into ये दोनों जीरो हो जाएगा घटकर, और यहाँ पर b into minus two होगा जुटकर इक्वल टू वन, ये जीरो हो जाएगा, तो यानी minus two b equal to one, therefore b equal to minus one by two. यानी a का वैल्यू हमारा ये आया, b का वैल्यू हमारा ये आया, तो ये दोनों वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करेंगे बाय कहाँ करेंगे, इस इक्वेशन में। यार इतना के बराबर ये जो हमारा ओरिजिनल इक्वेशन किसके बराबर है, ये है, और इतना के बराबर अभी हमारा जो वैल्यू आया मैं उसको सब्स्टिट्यूट करूंगा। आप अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो, ठीक है। तो a और b का वैल्यू हम पुट करेंगे, वेरी सिंपली हम निकालेंगे वैल्यू। तो a का वैल्यू हमारे दोस्त निकला है one by two y minus one, ठीक है। b का वैल्यू हमारा जो निकला है क्या है, minus one by two minus one by two, b का वैल्यू y plus one. अब यहाँ जरा समझने की कोशिश कीजिएगा एक चीज, two y minus one plus into minus minus one by two y plus one. समझने की ये बात है कि इतना का वैल्यू क्या निकल गया, इतना हो गया, ठीक है। ये इक्वेशन टू मान लो, और इसका वैल्यू अगर हम सब्स्टिट्यूट कर दें इक्वेशन वन में, भाई है ना, इतना के बराबर ये वैल्यू नहीं पुट करनी, ये वैल्यू हम यहाँ पर लगा देंगे, ठीक है। तो वही काम अब हम करने जा रहे हैं। हमारा ओरिजिनल यहाँ था integration, ठीक है, तो वो टू इक्वेशन का वैल्यू हम वन में सब्स्टिट्यूट करेंगे और आसानी से हम निकाल लेंगे इसका integration. तो ये हो गया integration dx equal to two integration, और इतना का वैल्यू हमारा भी क्या निकला भाई, ये निकला है, ये वैल्यू, इसको हम सब्स्टिट्यूट करते हैं one by two y minus one minus one by two y plus one, ठीक है। और क्या फाइनल dy है, देख सकते हो dy। यह समझने की कोशिश कीजिए, उतना के बराबर हम इसका वैल्यू जो निकाले वो सब्स्टिट्यूट कर दिए। अब इसका integration सिंपली करेंगे तो हम लोग देखते हैं क्या होता है। अगर dx का करोगे तो वो x बन जाएगा, ठीक है। यहां पर आपको दो काम करनी पड़ेगी, वन बाई टू को आप कॉमन ले लो, ठीक है, तो निकाल सकते हो वन बाई टू, तो यहाँ टू लिखेंगे, वन बाई टू यहाँ भी है और यहाँ भी, तो कॉमन ले लेते हैं, तो वन बाई टू हो गया। अब integration हम सेपरेटली हमें करने जा रहे हैं, तो क्या है one by y minus one d y ये मल्टीप्लाई हम इससे करें, वन बाई टू आगे निकालनी है तो बचा भाई ये ये, और इससे फिर मल्टीप्लाई होगा क्योंकि integration हमको करनी है, one by y plus one d y. अब ये सारा चीज होने के बाद टू टू कैंसिल, तो बच क्या रहा है, हाँ अब यहाँ पर x equal to, देखिए यहाँ पर हम कांस्टेंट इसलिए नहीं लिखे, इसको भी लेके चलो तो अच्छा रहेगा, कंफ्यूजन हो जाएगी। अभी हम integration किए ही नहीं है, ठीक है। अब इसका integration हम करने जा रहे हैं तो इसका होगा x और इक्वल टू, इसका जब हम करेंगे one by y minus one तो इसका होता है log, जैसे integration करोगे वन बाय x का, ठीक है, dx के रिस्पेक्ट में, तो इसका होता है log x plus c। तो इसी तरह कुछ यहां भी होगा log y minus one, ठीक है, c हम एक बार देंगे दोनों को मिलाकर, ठीक है, और इसका होगा log, same चीज है, y plus one plus c देंगे। अब ये देखो कि log का एक रूल होता है log a minus log b, तो इसको हम लिख सकते हैं log a by b, ठीक है। तो आप ये देखो यहाँ पर माइनस में है तो हम इसको लिख सकते हैं x log y minus one by y plus one plus c, यही इसका आंसर होगा integration. इसको एक फॉर्मूला है log का, उसको जैसे log y minus one minus log y plus one को, जैसे log a minus log b को कैसे लिखे log a by b, उसी तरह log y minus one और minus log y plus one को हम log y minus one by log sorry y plus one के रूप में लिख सकते हैं। ये कंप्लीट सोल्यूशन था, ये integration By Partial Fraction था। तो वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, हमारे वीडियो को फैलाइए ताकि इस तरह के वीडियो आपकी सेवा में ज़्यादा से ज़्यादा प्रेजेंट कर सके। Thanks for watching my video till end.